Good evening. आज एनटीपीसी और group D exam से रिलेटेड दो ऑफिशियल नोटिस आरआरबी के द्वारा जारी किए गए हैं। एक तो ntpc exam date से रिलेटेड है और दूसरा नोटिस है ministerial ministerial and isolated category in Indian railway के एग्ज़ाम से रिलेटेड है। तो आइए देखते हैं ये दोनों ही ऑफिशियल नोटिसेज क्या है और इससे क्या आइडिया लगता है कि आपके एनटीपीसी और group D के एग्ज़ाम्स जो हैं वो कब तक हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन आप अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप लगातार मेरे चैनल पर बने रहें, मेरे साथ जुड़े रहें, जिससे कि कोई भी ऑफिशियल अपडेट हो तो वो तुरंत आपको अवेलेबल हो जाए। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। देखिए ये है government of India ministry of railways railway recruitment board Chennai. Official letter आज ही जारी हुआ है। कॉरिजेंडम नंबर थ्री। कॉरिजेंडम का मतलब होता है शुद्धि पत्र या संशोधन। इसके पहले कॉरिजेंडम नंबर टू जारी हुआ था और उसके पहले कॉरिजेंडम नंबर थ्री जारी हुआ था। तो ये जो कॉरिजेंडम है या ये जो संशोधन है ये किसके संबंध में है? तो ये जो है ईसीए यानी एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी, वो एजेंसी जो कि एनटीपीसी और आरआरबी के एग्ज़ाम, एनटीपीसी और group D के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराई जाए कराएगी, उस एजेंसी के नियुक्ति के संबंध में जो टेंडर जारी किए जाना है उसकी डेट्स में जो संशोधन हुए हैं उसके संबंध में ये लेटर है। तो लेटर देखिए क्या है, इसमें क्या लिखा हुआ है। In view of preventive measures to be taken in contain the novel corona virus and the extended lockdown announced by the government of India until तीन पाँच दो हज़ार बीस। भारत सरकार के द्वारा तीन मई 2020 तक लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। पहले ये चौदह अप्रैल था, तक था, बाद में इसे तीन मई तक बढ़ा दिया गया है। और इसलिए जो बिड कॉन्फ्रेंस की डेट थी, क्लोजिंग ओपनिंग डेट्स थी बिड्स की, और उसके संबंध में कॉरिजेंडम नंबर टू में जो बताया गया था, जो डेट्स बताई गई थी, आर हेयर बाई रिवाइज्ड फर्दर, उनको फिर से संशोधित कर दिया गया है। Fresh dates are updated on I R E P S website, और जो नई डेट्स हैं वो I R E P S की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं।
जैसा कि कॉरिजेंडम नंबर दो, संशोधन नंबर दो में बताया गया था, no newspaper advertisement will be released, यानी अखबार में किसी प्रकार का कोई विज्ञापन नहीं दिया जाएगा। और आप चाहें तो W W dot I R E P S dot G O V dot in पर लॉगिन करके और डेट्स की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। यानी जो लोग इंटरेस्टेड होंगे बिड कॉन्फ्रेंस के लिए या ऑफ़र के लिए या बोली बोलने के लिए या जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी के लिए बोली बोलना चाहते होंगे, वो डेट्स के लिए इस वेबसाइट पर जा कर के डेट्स को पता कर सकते हैं। तो इससे मतलब ये है कि तीन मई तक तो कुछ होना ही नहीं है। All other terms and condition of this e tender will remain the same, और बाकी जो शर्तें हैं वो एज it is रहेंगी। इसमें डेट्स के बारे में अभी नहीं बताया है। डेट्स जो हैं R R W W W I R E P S dot G O V dot in की वेबसाइट पर देखी जा सकती हैं। तो आइए अब देखते हैं कि अगली नोटिस क्या है। कॉरिजेंडम नंबर थ्री अगली नोटिस, उसे डेट्स का भी आइडिया हो जाएगा। देखिए ये भी आज ही जारी हुआ है बीस अप्रैल को। Government of India, ministry of railways, railway recruitment board Ajmer, corrigendum number three, e tender number R L R R B dash all dash tender dash C N dot zero three two thousand nineteen, name of name of work, यानी ये टेंडर किस लिए जारी किया गया है? Engaging exam conducting agency to conduct computer based test, ECA को इंगेज करने के लिए, एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी की नियुक्ति के लिए, किस लिए? To conduct computer based test, computer based test को कंडक्ट कराने के लिए। एंड ऑल रिलेटिव एक्टिविटीज़, और इससे संबंधित और भी जो कार्य हैं like processing of results, panels, recruitment of various ministerial and isolated categories in Indian railways. भारतीय रेलवे के विभिन्न मिनिस्टीरियल और आइसोलेटेड कैटेगरीज की एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराने, रिजल्ट्स को डिक्लेयर करने, पैनल्स बनाने और अन्य जो परीक्षा से रिलेटेड, नियुक्ति से रिलेटेड कार्य है, उन सभी कार्यों को करने के लिए एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी की जो नियुक्ति हो जानी थी, नियुक्ति की जानी थी, उसके बारे में ये लेटर है। In view of the preventive measures to be taken to contain the spread of novel corona virus and extension of nation wide lockdown for further ninety days, यानी पूरे देश भर में लॉकडाउन को 19 दिन के लिए बढ़ाए जाने के बाद यानी 3 मई 2020 तक लॉकडाउन की घोषणा की गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो इसलिए date of pre bid conference, closing and opening dates of bids which were indicated vide corrigendum 2 are hereby revised. तो जैसा कि कॉरिजेंडम नंबर 2 के द्वारा प्री बिड कॉन्फ्रेंस की डेट, क्लोजिंग और ओपनिंग डेट्स ऑफ बिड्स जो कि दो कॉरिजेंडम 2 में निर्देशित की गई थी, बताई गई थी, उन्हें रिवाइज किया गया है, संशोधित किया गया है और अब वो डेट्स जो हैं इस प्रकार से हैं। Date and time for pre bid conference 14/5/20, 14 मई को प्री बिड कॉन्फ्रेंस की डेट निर्धारित की गई है। सबमिशन ऑफ टेंडर के लिए 8 जून लास्ट डेट है और ओपनिंग जो है ऑफ बिड्स क्या है 8 जून 3:30 बजे। तो इसका मतलब ये हुआ कि 8 जून को टेंडर खोले जाएँगे अगर स्थितियाँ नॉर्मल रहती हैं, स्थितियाँ कंट्रोल में रहती हैं और कोई परिस्थिति दूसरी नहीं बनती है तो, तो उस स्थिति में 8 जून को टेंडर ओपन किए जाएँगे। Same may further revised as per the prevalent situation and no further newspaper advertisement will be released in this regard. और ये बता रहे हैं कि अगर कोई ऐसी स्थिति बनती है तो इन डेट्स को फिर से रिवाइज किया जा सकता है और इसके संबंध में अखबार में किसी प्रकार का कोई विज्ञापन नहीं दिया जाएगा। You may log on to W W I R E P S dot G O V dot in और आप जो है इस W W W I R E P S dot G O V dot in की जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जा करके और फर्दर जो नई डेट्स हैं उन डेट्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि अगर नॉर्मल स्थिति रहती है तो आठ जून, 8 जून 2020 को टेंडर ओपन किए जाएँगे। 2 महीने आप सीधे सीधे इसमें जोड़ लीजिए तो 8 जुलाई 8 अगस्त, यानी कि आपके एग्ज़ाम्स के जो भी चांसेस बनते हैं अगर ये स्थितियाँ नॉर्मल रहती हैं तो उस स्थिति में अगस्त लास्ट वीक या सितंबर फर्स्ट वीक ही बनता है। इसके पहले कोई भी संभावना नहीं बनती है। यद्यपि ये जो डेट्स हैं ये मिनिस्टीरियल कैटेगरी की हैं, लेकिन इसी के आसपास डेट्स जो हैं वो एनटीपीसी और ग्रुप डी की भी बनेंगी। तो एनटीपीसी और ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम्स की बात हम करें तो ये अगस्त लास्ट वीक या सितंबर फर्स्ट वीक से पहले पॉसिबल नहीं है। तो ये थी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, ज़रूरी जानकारी जो आपको अवेलेबल करानी थी। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस न्यूज़ को, इस नोटिस को, इस ऑफिशियल नोटिस को अपने सभी फ्रेंड्स को, सभी ग्रुप्स को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.